नमस्कार दोस्तों, एक नए विषय के साथ फिर आपसे मिल रहा हूँ। स्टेजेस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट हम पढ़ रहे थे चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप जो पेपर है उसके अंदर, और इसी में एक टॉपिक आता है जो बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से भी और उसके साथ साथ हमारी मानवीय समझ या अध्यापक होने के नाते जो समझ है उसके लिए भी, Adolescence स्टेज, किशोरावस्था जिसको हम कहते हैं, तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो मेरा एक अनुरोध है कि अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें। Adolescence का मीनिंग पढ़ेंगे। The word adolescence comes from a Greek word adolescere, which means to grow to maturity. Greek शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है और उसका मतलब है कि परिपक्वता के लिए ग्रो करना, बड़ा होना। Adolescence is the most important period of human life. सबसे महत्वपूर्ण समय होता है मानवीय जीवन का। It is the spring of life of human being and an important era in the total life span. Spring कहा गया है मानवीय जीवन का। जैसे स्प्रिंग में पौधों में नई पत्तियाँ आती हैं, वैसे ही Adolescence स्टेज में भी आप सब जो सुन रहे हैं वो इस अवस्था से गुजर चुके हैं। हम भी कुछ नई जो फूटन है हमारे अंदर पनपती है और ये सबसे महत्वपूर्ण अवधि होती है मानवीय जीवन की। Some psychologist define it as the transitional period of life. इसको मनोवैज्ञानिक कुछ जो हैं वो कहते हैं कि संक्रमणकालीन अवधि होती है। ट्रांजिशन किन किन चीजों का होता है? बाल्यावस्था से प्रौढ़ावस्था के बीच का जुड़ाव है। The child experiences a number of changes in the transitional period. इस संक्रमण काल में बालक बहुत सारे बदलाव अनुभव करता है। The period runs between childhood and adulthood and is sometimes called the period of teenage. इस अवधि को बचपन और वयस्कता के बीच चलती है और कभी-कभी इसको किशोरा अवधि भी कहा जाता है, किशोरावस्था कहा जाता है, टीनेज जिसको कहा जाता है, और बहुत महत्वपूर्ण होती है। आगे बढ़ते हैं, कुछ डेफिनेशंस है। पहली डेफिनेशन है the World Health Organization, W H O ने इसको डिफाइन किया है। Defines an adolescent as any person between ages 10 to 19। 10 साल से 19 वर्ष की आयु में जो भी बालक बालिका हैं वो इस अवधि के अंतर्गत आते हैं, उनको हम Adolescence कह सकते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार। This age range falls within WHO definition of young people, which refers to individual between ages 10 to 24. ये कह रहा है कि ये जो आयु है ये युवा लोगों की परिभाषा के अंतर्गत आती है, जिसको WHO ने 10 से 24 वर्ष लिया है और 10 से 19 वर्ष को उन्होंने Adolescent माना है। युवाओं की उस आयु में से 10 से 19 वर्ष को उन्होंने Adolescent माना है, किशोरावस्था माना है। अकॉर्डिंग टू ए जे जेरसिल्ड, जेरसिल्ड ने बताया Adolescence is that span of years during which boys and girls move from, uh, childhood to adulthood, mentally, emotionally, socially and physically. ये कहते हैं कि Adolescence, uh, जीवन की उस समयावधि का नाम है जिसमें लड़के और लड़कियाँ जो हैं वो बाल्यावस्था से किश-, अ, प्रौढ़ावस्था में प्रवेश करते हैं, किस किस क्षेत्रों में करते हैं? मेंटली, मानसिक तौर पर, इमोशनली, संवेगात्मक तौर पर, सोशली, सामाजिक तौर पर और फिजिकली, जिसको हम कहते हैं शारीरिक तौर पर। इन चार क्षेत्रों में वो बदलाव देखने को मिलते हैं जो वो प्रौढ़ावस्था के अंदर जो उनके काम आने हैं या बदलाव होते हैं इन चार क्षेत्रों में। अकॉर्डिंग टू डॉर्थ रॉजर्स, रॉजर्स ने इसको डिफाइन किया है process rather than a period. Period नहीं है, ये प्रक्रिया है उनके अनुसार। A process of achieving the attitudes and beliefs needed for effective participation in the society. उन्होंने इसको, इनकी अगर डेफिनेशन को देखा जाए तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये कहते हैं कि ये एक प्रक्रिया है जिसमें हम क्या करते हैं, एटीट्यूड्स और बिलीफ सीखते हैं, अभिवृत्तियां सीखते हैं और विश्वास सीखते हैं, जिनसे हमने आगे जाकर समाज के अंदर सहभागिता करनी होती है। तो आप कितना अच्छा रोल प्ले आगे आकर अपनी प्रौढ़ावस्था में समाज के अंदर कर पाएंगे, वो अभिवृत्तियां और विश्वास आपको इस किशोरावस्था के अंदर गेन करने होते हैं, उनको धारण करना होता है, उनको सीखना होता है। According to Jean पियाजे, the age of great ideals and the beginning of theories as well as the time of simple adaptation of reality. Jean पियाजे कहते हैं महान आदर्शों का युग और सिद्धांतों की शुरुआत के साथ साथ वास्तविकता के लिए सरल अनुकूलन की अवधि है, क्योंकि बाल्यावस्था में बालक जो होता है वो कल्पनाओं के साथ जीता है, परंतु यहाँ आकर वो वास्तविकताओं को अनुकूलन करने लगता है कि जो पीछे मैंने देखा वो वैसा नहीं था, अब चीजें कुछ और है। आगे बढ़ते हैं, दो डेफिनेशन ऑन है। एक स्टैनले हॉल की डेफिनेशन है, उन्होंने किशोरावस्था को तनाव, तूफान, संघर्ष और विरोध की अवस्था कहा है। होता है, शरीर में कुछ घटित हो रहा होता है, मन कुछ कह रहा होता है, परिवार, समुदाय, समाज और विद्यालय के अध्यापक और विद्यालय का वातावरण कुछ कह रहा होता है, इसलिए इसको तनाव, तूफान और संघर्ष की अवधि कहा गया है। क्रो एंड क्रो ने कहा है किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है। उस समय हम उसकी जो आशाएं हैं और शक्ति को देखकर हम ये कह सकते हैं। तो कंक्लूजन सार रूप में हम क्या कह सकते हैं, बाल्यावस्था व प्रौढ़ावस्था के बीच की अवधि है पहली चीज। आयु सीमा 10 से 19 वर्ष के बीच मानी जाती है, वेरी करती है कुछ डेफिनेशंस में, थोड़ी 21 वर्ष तक जाती है कहीं पर आ, स्थान के हिसाब से। मैंने यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के जो आ, वो है उसको मैंने कोट किया है। इस अवस्था में बालक बालिकाओं में शारीरिक, संवेगात्मक, मानसिक, सामाजिक दृष्टि से परिवर्तन होने लगते हैं। इन चार पांच फील्ड्स के अंदर बच्चों के अंदर परिवर्तन देखने को मिलते हैं। शरीर में बदलाव आता है, इमोशंस में उतार चढ़ाव है वो देखने को मिलता है, मानसिक रूप से बच्चे मैच्योर होने लगते हैं और सामाजिक दृष्टि से उनकी सहभागिता बढ़ती है। बालक बालिका परिपक्वता ग्रहण करने लगते हैं, मैच्योरिटी की तरफ जाते हैं, उनमें स्थायित्व आता है, ठहराव जिसको हम कहते हैं, डामाडोल नहीं रहते हैं वो। अभिवृत्तियों तथा विश्वासों के संग्रहण की अवस्था है। इस समय में बच्चा जो है वो अभिवृत्तियां सीखता है और विश्वास सीखता है। करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं।
विशेषताएँ क्या है? किशोरावस्था में शारीरिक विकास बड़ी तेज़ी से होता है, पहली विशेषता। शरीर में बहुत सारे बदलाव देखने को मिलेंगे और बड़ी तेज गति से देखने को मिलेंगे। मतलब हमें दिखने लगता है कि कुछ ही समय में बच्चा जो बिल्कुल बच्चे जैसा था, अब वो बदल गया। उसके मुँह पे मूछें आने लगी हैं, उसके मुँह पे फोड़े फुंसियाँ होने लगे हैं, उनके शरीर में कुछ परिवर्तन दिखने को लग, दिखने लगते हैं, वो चीज़ें हमें देखने को मिलती है। किशोर के मस्तिष्क का लगभग सभी दिशाओं में परिवर्तन तीव्रता से होता है। इस अवस्था में बुद्धि, कल्पना, तर्क शक्तियाँ पर्याप्त विकसित हो जाती है। वो सिर्फ़ रुचिकर खेल ही नहीं खेलता, अब वो दिमाग को अलग अलग दिशाओं में दौड़ाता है। और तीन जो महत्वपूर्ण हमारे दिमाग की जो फैकल्टीज हैं, जैसे बुद्धि जिसको कहा गया है, कल्पना कहा गया है और तर्क कहा गया है, वो विकसित होती है इस अवस्था में। इस अवस्था तक उनमें आत्मसम्मान की भावना का पर्याप्त विकास हो जाता है, सेल्फ एस्टीम आ जाती है, उनको बुरा लगने लगता है बच्चे की तरह अगर आप उनके साथ बिहेव करोगे तो। और वह अपने अपने को बच्चा न मानकर व्यस्क मानने लगते हैं, किसी प्रकार की उपेक्षा सहन करना उनके लिए कठिन हो जाता है। अब वो बार बार लड़ेगा, हम उसको being a teacher, being a parents, being a society member, हम बच्चे की तरह डील करते हैं, परंतु वो अंदर से उसके अंदर आता है कि नहीं मैं तो बड़ा हो गया हूँ, मेरे को ये लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं, और टकराव की स्थिति बहुत बार देखने को मिलती है। <clears throat> किशोरों में स्थायित्व और समायोजन का अभाव रहता है, उनका मन शिशु के समान स्थिर नहीं रहता, वातावरण से वह समायोजन नहीं कर पाता। थोड़ी सी जो ऊपर वाली मैंने बात बताई उस वजह से उनमें डिसएडजस्टमेंट जो होती है, माल एडजस्टमेंट जिसको हम कहते हैं, वो देखने को मिलती है। इस अवस्था में कल्पना की प्रधानता रहती है, इस अवस्था में कल्पना शक्ति का पर्याप्त विकास हो जाता है। किशोरों में घनिष्ठ मित्र बनाने की सबसे अधिक प्रवृत्ति होती है, मित्रता बनाने लगते हैं, जिसको हम कहते हैं ना पीयर ग्रुप, सबसे बड़ा फॉर्म होता है इसमें, गैंग्स जिनको हम कहते हैं, वो फ्रेम होती है। घनिष्ठ मित्र से अपने मन की कहने, बातें करने और उनको विशेष आत्मसंतोष प्राप्त होता है। इस अवस्था में जो बालक बालिकाएँ हैं वो बातें अपने मित्रों के साथ साझा करते हैं जो वो अपने अभिभावकों से भी नहीं करते। उनके सबसे बेहतर राजदार जो लोग होते हैं वो इसी अवस्था के अंदर बनते हैं, जीवन के जो राज जिनको पता होता है। किशोर और किशोरियों की रुचि में समानता भी होती है और विषमता भी होती है। कुछ चीजों में वो एक तरह से सोचते हैं, कुछ चीजों में उनमें विरोधाभास होता है। इस अवस्था में संवेगों की प्रबलता होती है। किशोर भावुक अस्थिरता, उत्साह और उत्साहहीनता से ग्रसित होते हैं। संवेगों में उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। कभी वो बहुत भावुक हो जाएगा, कभी वो अस्थिर हो जाएगा, कभी बहुत उत्साही रहेगा, कभी उत्साहहीन हो जाएगा। ऐसी अवस्थाएँ देखने को मिलती है। यह अवस्था बाल्यावस्था की समाप्ति और प्रौढ़ावस्था के बीच की अवस्था होती है, इसलिए इस अवस्था को संधि काल की अवस्था कहा गया है। बचपन से प्रौढ़ होने की जो अवस्था है उसके बीच की कड़ी है, इसलिए इसको संधि काल कहा जाता है। कई बार कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में, विभिन्न तरह की परीक्षाओं में। तो संधि काल किसे कहते हैं? किशोरावस्था को कहते हैं। इस अवस्था में संवेगों में उथल पुथल और तनाव में रहने के कारण इस अवस्था को मनोवैज्ञानिक समस्यात्मक अवस्था भी कहते हैं। संवेग जैसे हमने पढ़ा कि उथल पुथल रहते हैं, उदासीन होता है, उत्साही होता है, तो इसको समस्यात्मक अवस्था भी कहते हैं। किशोरावस्था में बालक तथा बालिकाएँ धीरे धीरे परिपक्वता की ओर बढ़ने लगते हैं तथा किशोरावस्था की समाप्ति के बाद किशोर पूर्व परिपक्व व्यक्ति बन जाते हैं। अब वो मैच्योरिटी की तरफ़ चल पड़ते हैं। इस अवस्था में बालक क्रोध, घृणा, चिड़चिड़ापन आदि को नियंत्रित नहीं रख पाते, शो ऑफ़ करते हैं। घर में लड़ लेगा, बड़ों को कुछ कह देगा, खाना नहीं खाऊँगा, ये नहीं करूँगा, घर छोड़ के चला जाऊँगा, कमरे में बंद कर लेता है। ये चीजें देखने को मिलती है। ये उसकी एक और विशेषता है। इस अवस्था को बालक कल्पना जगत में विचरण करता रहता है, इसी कारण वह दिवा स्वप्न देखने लगता है, डे ड्रीमिंग। ये क्या मुश्किल है, इतने पैसे क्या मुश्किल है, मैं ये कर लूँगा, मैं वो गाड़ी ले लूँगा, मेरा दोस्त ऐसे कर देगा। ये वाले दिवा स्वप्न इस अवस्था में आते हैं। बालकों के कल्पना जगत में रहने की प्रवृत्ति साहित्य और गायन में प्रकट होती है। शेरो शायरी पढ़ेगा, अलग अलग तरह की साहित्य पढ़ने लगेगा, गाने गाता है, मूवीज देखता है। बालिकाओं में कल्पना शक्ति अधिक होती है इस अवस्था के अंदर। इस अवस्था में बालक में वीर पूजा, वीर नायक की भावना का विकास होता है। सभी बच्चे, लड़के लड़कियाँ किसी अपने जो हीरोइज्म जिसको हम कहते हैं, एक नायक या नायिका जो है उसको पसंद करने लगते हैं। किशोरों में सामाजिक सेवा की भावना तीव्रता से विकसित होती है। समाज में प्रतिष्ठा पाने के लिए भी वे समाज सेवा में विशेष रुचि लेते हैं। अब वो अपने आप को एक परिपक्व व्यक्ति के रूप में समाज में स्थापित करना चाहते हैं, तो इसके लिए वो क्या करते हैं, समाज सेवा करने लगते हैं, समाज के कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। किशोर स्वभाव से परंपराओं और रूढ़ियों के विरोधी तथा स्वतंत्रता प्रेमी होते हैं। ये परंपराओं, अंधविश्वासों और रूढ़ियों के बंधन में न रहकर स्वतंत्र जीवन व्यतीत करना पसंद करते हैं। अब उन्हें कही गई बातें ठीक नहीं लगती हैं। वो कहते हैं कि मेरे प्राइवेट लाइफ है, मेरे को अकेला छोड़ दो जी, सारे दिन मेरे को ऐसे ना टोका करो। परिवार को कहता है, बड़ों को कहता है। किशोरावस्था में विषमलिंगीय प्रेम की भावना उत्पन्न होती है। ऑपोजिट सेक्स के प्रति अट्रैक्शन की जो फीलिंग है वो देखने को मिलती है। ये कुछ विशेषताएँ थी जो हमें सामान्यतः किशोरावस्था में देखने को मिलती है। आप पढ़ते हैं कि उनकी प्रॉब्लम्स क्या है, किशोरावस्था की समस्याएँ क्या है। पहला है मानसिक उलझने। शरीर में कुछ घटित हो रहा है, दिमाग में विचार कुछ आ रहे हैं, समाज, अध्यापक और परिवार जो है वो कुछ कहना चाहता है। इससे बालक जो है, मित्र मंडली कुछ कह रही है, उकसा रही है कुछ करने को, परिवार कुछ कह रहा है, एक बड़ी दुविधा में आ जाता है। उससे मानसिक उलझने बच्चे के अंदर पैदा होती है। शारीरिक परिवर्तन संबंधी समस्या कैसी, शरीर में परिवर्तन आने लगते हैं।
जो हमारे प्राइवेट पार्ट्स हैं उनके ऊपर जो बालों का आना, शारीरिक परिवर्तन आना, लड़कियों में माहवारी की समस्या, मूछें उगाना लड़कों के अंदर, इस तरह की जो चीजें वो आ रही हैं और कोई बतलाने वाला नहीं है। भारतीय परंपरा में तो ये बड़ी समस्या है कि बालक को इसके लिए कोई पथ प्रदर्शन करने वाला नहीं है, तो बच्चा इसके लिए बड़ी दिक्कत में आता है। स्वतंत्रता संबंधी समस्या, बालक स्वतंत्रता चाहता है, अध्यापक, परिवार, समाज उसको बांध कर रख देना चाहता है कि इसमें वो बिगड़ जाएगा, और ये जो टकराव की समस्या है ये बच्चे के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। आत्मसम्मान एवं स्वयं को सिद्ध करने की समस्या, इसमें सबसे ज्यादा बच्चा किससे जिद्दोजहद में रहता है कि मैं अपने आप को किसी न किसी तरीके से स्थापित कर लूं। आत्मसम्मान पाने के लिए वो किसी भी हद तक जाने को तैयार रहता है और कई बार इसमें कुछ गलतियां भी होती हैं। ये भी एक समस्या की दृष्टिकोण से इसको देखा जाता है। समायोजन की समस्या, वो एडजस्टमेंट नहीं कर पाता। जैसे मैंने अभी बताया, परिवार, समाज और विद्यालय तीनों एक तरफ खींच रहे हैं, मित्र मंडली और शारीरिक परिवर्तन और उसके इमोशंस जो है उसको एक तरफ खींच रहे हैं, तो एडजस्टमेंट में समस्या बच्चे को आती है, वो समायोजित खुद को नहीं कर पाता। धार्मिक रीति रिवाजों में अविश्वास, यहाँ थोड़ा सा मिसटाइप्ड हो गया है, अब वो स्वतंत्र हो गया है, उसके दिमाग में कुछ तर्क वितर्क चल रहे हैं, तो इसलिए वो धर्म और रीति रिवाजों को ज्यादा मानना नहीं चाहता, वो उनको तोड़ने लगता है और समाज को लगता है कि बालक बिगड़ रहा है, परंतु ये उसकी एक आंतरिक समस्या है और कुछ समय के बाद वो ठीक हो जाती है अगर उसको ठीक से टेकल किया जाए तो। असुरक्षा की भावना, एक बार उत्साह में आकर वो करेगा कि नहीं मैं तो आपकी बात नहीं मानूंगा, मुझे स्वतंत्रता चाहिए, फिर उसको लगता है असुरक्षा की भावना आती है इन चीजों को लेकर, और कई बार ऐस, ऐसी अवस्थाओं में बच्चे कुछ गलत कदम भी उठा लेते हैं। यौन संबंधों से संबंधित समस्या, लड़का लड़की की तरफ आकर्षित होगा, लड़की लड़कों की तरफ आकर्षित होगा होती है, और इनको लेकर कई बार कुछ शारीरिक परिवर्तन हो रहे होते हैं, उनको लेकर अलग अलग तरह की समस्याएं जो है वो बालकों को देखने को मिलती है, क्योंकि उनके लिए पर्याप्त मार्गदर्शन नहीं मिलता है। अगला है व्यवसाय संबंधी समस्या। जब बालक आत्मसम्मान पाना चाहता है, स्वतंत्रता चाहता है, तो वो व्यवसाय की बात भी सोच रहा होता है कि मैं अब क्या करूंगा आगे चलकर जीवन में, तो व्यवसाय संबंधी समस्या उनके सामने देखने को मिलती है। तो ये तो था हमारा टॉपिक Adolescence का मीनिंग, करेक्टरिस्टिक्स और प्रॉब्लम्स। अब हम पढ़ेंगे कि इनकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए अगली वीडियो के अंदर, और इसके साथ-साथ इनकी जो गाइडेंस और काउंसलिंग है पेरेंट्स और अध्यापक के द्वारा कैसी होनी चाहिए। तो जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।